प्रिश्न कनया लाल की जै ए मायादनाद की चली जात अंधेरें त्रिगुण सरगुण होई के व्यापक आए पिरत है फेरें सुन्दर साथ जी भदवववद्टो महामती स्वामी श्री प्राणनाद जी महाराद परमधाम की प्रमंगनाव सहित समस्त रश्टी को संबोधित करते वे कह रहे हैं इस माया की पैचान करो ये आद अनाद से चली आ रही है ये अंदकार में हैं इसकी जड़ें उपर हैं इसका फल नीचे है जैसा की गीता जी भी कहती है उर्द मूलं अधह शाकह मश्वथं प्राहु रब्गयं छंदन सी यश्य परणानी यस्तंबेद सवेदित इसको पैचानना चाहिए इस माया की पैचान जब तक नहीं होगी हम परमात्मा की पैचान नहीं कर पाएंगे आवशकता है पहले इस माया की पहचान करें तो परमात्मा की पहचान तो स्वत्य हो जाएगी मगर इस माया ने ऐसा हमको घिर रखा है आदी से जब से ये माया बनी तब से ये अंदकार में विश्व ब्रमांड जिसके अंदर ये जीव उल्जहन में ब्रमडियां ले रहा है बटक रहा है इसके बटकाव से निकलने के लिए किस माया की मूल की पहचान करना चाहिए हम इस वपन को भी सत्यमान बैटे हैं इसी का नाम माया है वास्तविक ता यह है कि जो वास्तविक सत्य है वो हमारे लिए भ्रह्म बन गया है कलपना बन गयी है और जो मायावी सत्य जिसको मान करके चल रहे है वो जूट हमारे लिए सत्य बन गया है कितना भी समझने के बाद में भी हम उसी को ही सत्यमान बैठे हैं सुन्दर साथ जी वास्तविक पहिचान कीजिए आत्मा अद्रश्य है मगर वास्तविक सत्य वही आत्मा है जो अद्रश्य है चेतना वही है जो अद्रश्य है ये द्रश्यमान सत्य एकदम असत्य होने पर भी सत्य निकलाई पड़ता है और इसी असत्य के ब्रहमज आलमें हम उस वास्टिक तथ्यात्मक सत्य को बुला बैटे हैं इसलिए प्राणना जी कहते हैं सरगुन निरगुन होगे आपक आए फिरत फिर है ये इस प्रकार से सरगुन निरगुन हो करके साकार निराकार हो करके बमड़ियां खाती हैं फिरती हैं और ये जीवात्मा उसी में बटक कर उलग जाता है इसलिए पहिचान कीजिए सत्य का दर्शन करना है तो असत्य की पहिचान कीजिए जिसके अंदर हम ये उलगेवे हैं बटकेवे हैं ब्रमी तक हैं इस भ्रहम जाल से हमको निकलना है ये केवल गीता का ही नहीं प्राणना जी का ही नहीं समस्त शब्द वंगवाएं का एक अदुबवद है हम उस सत्य को पहचान करके अपनी सत्य आत्मा को उस सत्य मे लिन करें प्राणना प्यारी कीजाए करिशने का नहीं अलाले की जै